नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। अपना उत्तर प्रदेश में खबरों का रुख कर लेते हैं। लखनऊ में मौर्य समाज की ओर से सामाजिक प्रतिनिधि सम्मेलन का आयोजन किया गया और इस कार्यक्रम में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शिरकत की। वहीं विपक्ष पर भी कई तीखे प्रहार किए। इस दौरान सीएम योगी ने क्या कुछ कहा, चलिए आपको सुनाते हैं।
हर एक गरीब के घर में शौचालय आ गया है। दो हज़ार चौदह के पहले आवास योजना का लाभ चेहरा देख करके मिलता था। सत्ताधारी दल के हैं तो मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। विधायक आपकी जाति का है तो मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। आज तो देश के अंदर दस करोड़ लोगों को आवास मिल गए। दस करोड़ लोगों को, दस करोड़, दस संख्या कम होगी, लेकिन जब उसको आप बिंदी बढ़ाते जाएंगे ना एक के आगे, और जब गिनेंगे अकेले उत्तर प्रदेश में, यानी कितने बड़ी संख्या में आवास दिए जा रहे हैं। तैंतालीस लाख आवास अब तक हम लोग प्रदेश के अंदर यहां के गरीबों को दे चुके हैं। भाइयों बहनों, पांच लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा का कवर, किसी को कैंसर होता था, किसी की किडनी खराब हो गई दुर्भाग्य से, आपने देखा होगा, ये मान लिया जाता था किडनी खराब हो गई तो ये मान लिया जाता था कि अब इसका कोई भी हालचाल लेगा नहीं। कैंसर हो गया तो मान लिया जाता असाध्य हो गया बीमारी। लेकिन भाइयों बहनों, आज आपने देखा होगा आयुष्मान भारत के अंदर और मुख्यमंत्री स्वास्थ्य जन स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत, जन आरोग्य योजना के अंतर्गत हर एक व्यक्ति के लिए पांच लाख रुपए सालाना स्वास्थ्य बीमा का कवर तैयार है। लाखों लोग, करोड़ों लोग देश के अंदर इस सुविधा का लाभ ले रहे हैं। ये सुविधा पहले भी दी जा सकती थी। आप मुझे बताइए, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? भारत के तिरंगे के बीच में क्या है? याद रखना, भारत का जो राष्ट्र चिन्ह है वह अशोक की लाट के ऊपर जो सिंह है ना, वही भारत का राष्ट्र चिन्ह बना है।
और और भारत के आन मान और शान के प्रतीक तिरंगा में बीच में जो मणि है वह धर्म चक्र है। धर्म चक्र प्रवर्तनाय की प्रेरणा, ये दोनों की प्रेरणा कौन देता है? अशोक। भारत का स्वर्ण युग कौन सा था? चंद्रगुप्त मौर्य का था।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी रविवार को उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर पहुंची, जहां उन्होंने पदाधिकारी प्रतिज्ञा सम्मेलन में शिरकत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी यूपी में अकेले चुनाव लड़ेगी। उन्होंने कहा कि हम सारी सीटों पर और अपने बल पर चुनाव लड़ेंगे। प्रियंका ने कहा कि हम यहां पर कांग्रेस को मजबूत करने आए हैं, क्योंकि कांग्रेस ही एक देश के लिए खड़ी है। चुनाव में जीत को लेकर कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं और इसी के मद्देनजर वो चुनाव को लेकर पूरी तैयारियों में जुटे हुए हैं। वहीं इसी बीच सपा मुखिया अखिलेश यादव ने कुशीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जहां उन्होंने सत्ता पक्ष पर कई सवाल दागे। अखिलेश ने कहा कि कृषि कानूनों के विरोध में कई किसानों की जान जा चुकी है, लेकिन सरकार को कोई परवाह नहीं है। वहीं जिस तरह से सरकार ने यूपी में किसानों के विरोध को कुचलने की कोशिश की, जिसका आरोप केंद्रीय मंत्री के बेटे पर है, क्या आप अपनी जीभ से अन्नदाता को कुचल सकते हैं? तो ऐसे में आपको बता दें, अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, साथ ही सत्ता पर कई सवाल उन्होंने खड़े किए। किसानों को लेकर सबसे ज्यादा तीखा प्रहार उन्होंने किया है। तो आपको बता दें, अखिलेश यादव ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जहां पर उन्होंने बीजेपी सरकार पर किसानों को लेकर कई सवाल दागे। उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि बीजेपी की सरकार किसानों को कुचलने का काम कर रही है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी रविवार को उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर पहुंची, जहां उन्होंने पदाधिकारी प्रतिज्ञा सम्मेलन में शिरकत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी यूपी में अकेले चुनाव लड़ेगी। उन्होंने कहा कि हम सारी सीटों पर और अपने बल पर चुनाव लड़ेंगे। प्रियंका ने कहा कि हम यहां पर कांग्रेस को मजबूत करने आए हैं, क्योंकि कांग्रेस इस देश के लिए खड़ी है। तो ऐसे में आपको बता दें, विधानसभा चुनाव को लेकर प्रियंका गांधी भी पूरी तरह से कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही हैं और लगातार उत्तर प्रदेश के जिलों का दौरा कर रही हैं। इसी कड़ी में बुलंदशहर वो पहुंची, जहां पर पदाधिकारी प्रतिज्ञा सम्मेलन रखा गया था और उन्होंने वहां से जनता को संबोधित भी किया।
उत्तर प्रदेश औद्योगिक कैबिनेट मंत्री सतीश महाना ने एक बार फिर विपक्षी सरकार पर निशाना साधा है। कांग्रेस नेता ने कहा कि जब जब राम जन्मस्थली का आंदोलन हुआ तब तब इन सब ने विरोध किया है। ये नकली राम भक्त है और जिस तरह से सुपनखा नकली भेष भरकर रिझाने आई थी, उसी प्रकार से सुपनखा के रूप में नकली भेष बदलकर भगवान राम का नाम लेकर आए हैं, जिन्हें जनता सबक सिखा देगी। तो ऐसे में कानपुर में कैबिनेट मंत्री सतीश महाना पहुंचे, जहां पर उन्होंने बयान दिया। उन्होंने कांग्रेस को नकली राम भक्त तक बता दिया।
श्री राम के जय श्री राम कहने वालों को राक्षस कहते हैं, दूसरी तरफ इनके नेता वहां पर अयोध्या में जाते हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की जन्मस्थली का जब जब आंदोलन शुरू हुआ तब तक इन सब ने विरोध किया है। ये वही मुलायम सिंह और मायावती की पार्टी है जो कहते थे मिले मुलायम काशी राम और हवा में उड़ गए। आज वही भगवान के शरण में ये नकली राम भक्त हैं। जिस प्रकार से शूर्पणखा भेष बदलकर राम को रिझाने के लिए आई थी, उसी प्रकार से ये शूर्पणखा के रूप में नकली भेष मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम का नाम लेकर नकली तरीके से आए हैं।
यूपी के बरेली में बदमाशों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। ताज़ा मामला थाना फरीदपुर क्षेत्र का है, जहां बदमाशों ने पेट्रोल पंप पर सेल्समैन को पीटा और हजारों रुपए लूट कर मौके से फरार हो गए। वहीं मामले की जानकारी देते हुए सेल्समैन हरकत हसरत अली ने बताया कि एक कार पंप पर आकर रुकी, जहां कार सवारों ने कार में सी एन जी गैस फुल करने के लिए कहा, जिस पर पंप सेल्समैन ने टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से गैस ब्लास्ट जैसे हादसे से बचने के लिए टैंक फुल नहीं किया, जिस पर बौखलाए कार सवार युवकों ने पेट्रोल पंप पर जमकर हंगामा काटा और सेल्समैन से जमकर मारपीट की। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, बरेली का ये पूरा मामला है, जहां पर हजारों की लूट करते हुए बदमाश जो हैं फरार हो गए। पेट्रोल पंप के सेल्समैन के साथ मारपीट तो की ही, साथ ही साथ आपको बता दें उनसे पैसे भी लूट कर वो वहां से फरार हो गए हैं। सी सी टी वी कैमरे में पूरा का पूरा वाक्य कैद हो गया, जिसके बाद अब ये जो है पूरा वाक्य सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है। बलरामपुर के सोहेलवा वन्य जीव प्रभाग का जंगल भांगर रेंज इन दिनों अवैध कटान को लेकर काफी सुर्खियों में है, जहां के जंगलों में शाखू, शीशम, सहगौन, खैर आदि के बेशकीमती पेड़ बहुतायत में पाए जाते हैं, जिसका वन कर्मियों की मिलीभगत से बड़े पैमाने पर अंधाधुंध कटान जारी है। ये जंगल भारत और पड़ोसी देश नेपाल की सीमा पर स्थित हैं।
जिससे यहां के जंगलों से अवैध कटान कर लकड़ियों को वन माफिया बड़े आराम से नेपाल पहुंचाने में कामयाब हो जाते हैं। वहीं वन क्षेत्र से सटे गांव करहैया निवासी हसीन खान ने आरोप लगाते हुए कहा कि यहां के रेंजर सहित वन कर्मियों और वन माफियाओं की मिलीभगत से जंगलों का दोहन कर पर्यावरण को गंभीर खतरा पैदा करते हुए सरकार को भी लाखों का चूना लगाया जा रहा है।
अब जंगल की ज़मीनों में लोग अब घर भी बना ले रहे हैं, उस पर कोई जानकारी नहीं वन विभाग वालों को, या तो उनकी मिली भगत से बनती हो। इस प्रकार के काफ़ी मतलब जंगल भी अवैध रूप से कट रहे हैं। अब इसकी कारण कई है, कह रहे कि स्टाफ नहीं है, एक एक वनरक्षक तीन तीन चार चार बीट देख रहे हैं, इसलिए उसकी रखवाली नहीं हो पा रही है। ये सब समस्या हैं वन विभाग से संबंधित।
बड़े पैमाने पर जंगल काटा जा रहा है।
जी, बड़े पैमाने पर जंगल कट रहे हैं।
बड़े पैमाने पर अवैध हरे पेड़ों का कटान भी हो रहा है और ज़मीनों पर अवैध कब्जे भी हो रहे हैं।
अब जी जी अवैध कब्जे भी हो रहे हैं, कटान भी हो रहे हैं।
वीरपुर रेंज मतलब भाभर रेंज है वीरपुर की, सोहेलवा डिवीजन की, तो उसमें कुछ कटान की शिकायत थी, उसके लिए हमको बुलाया गया है यहाँ पे। उसके टीम को बुलाया गया है, उसको देखेगी जाएगी। अभी हम लोग यहाँ इकट्ठा हुए हैं, शिकायतकर्ता को भी बुला लिया गया है, उनसे भी पूछताछ की जाएगी और स्थल का वेरिफिकेशन भी किया जाएगा। कटान जो दिखाएंगे वो लोग उसका वो किया जाएगा, है भी कटान की नहीं है।
बलरामपुर में इन दिनों सरेआम जुआ खेला जा रहा है। आपको बता दें कि यहां ग्राम प्रधान अपने साथियों के साथ जुआ खेलता दिखाई दिया है। वहीं ग्राम प्रधान के खिलाफ सादुल्ला नगर थाने पर तहरीर देने के बाद भी थाने में कोई भी शिकायत दर्ज नहीं की गई। का पूरा मामला है जहां पर जुआ खेला जा रहा है और हैरान करने वाली बात यह है कि ग्राम प्रधान की तरफ से ही ये सरेआम जुआ का खेल खेला जा रहा है। वहीं पुलिस भी इस पूरे मामले में कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। दरअसल आपको बता दें कि बलरामपुर में ग्राम प्रधान अपने साथियों के साथ जुआ खेलते हुए दिखाई दिया। वहीं ग्राम प्रधान के खिलाफ सादुल्ला नगर थाना क्षेत्र पर तहरीर देने के बाद भी थाने में कोई शिकायत दर्ज नहीं की गई। तस्वीरें भी आप देख सकते हैं किस तरह से ग्राम प्रधान जुआ खेल रहा है और उसके साथ उसके साथी भी मौजूद हैं, लेकिन लोगों की तरफ से थाने में तहरीर दी गई, शिकायत की गई, लेकिन उसके बाद भी कोई शिकायत पर अमल नहीं किया जा रहा और साथ ही साथ आपको बता दें कोई भी शिकायत दर्ज नहीं की जा रही है।
मथुरा में आज़ादी के अमृत महोत्सव के समापन के अवसर पर शहर में प्रभात फेरी निकाली गई। वहीं इस फेरी में जिला जज और सभी न्यायिक अधिकारियों सहित सभी लॉ कॉलेज और समाज सेवियों ने भाग लिया। वहीं इस दौरान आज़ादी आज़ादी के अमृत महोत्सव में तीस लाख लोगों को कानून की जानकारी भी दी गई। तो मथुरा की तस्वीरें आप देख सकते हैं। आज़ादी के अमृत महोत्सव का समापन हो चुका है। साथ ही आपको बता दें शहर भर में ये रैली निकाली गई, तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं। साथ ही लोगों को जागरूक किया गया और कानून के बारे में लोगों को जानकारी दी गई। बलरामपुर के कलंदरपुर गांव में दबंगों की दबंगई सामने आई है, जहां कुछ दबंगों ने घर में घुसकर एक परिवार से मारपीट की। पीड़ित का आरोप है कि वो परिवार की परवरिश ठेला चलाकर करता है और अपने घर और आपको बता दें गड्ढे की जमीन पर टीन का आवास बनाकर उसमें रहता है, जिस पर जबरन दबंग विपक्षी कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं और इसी के साथ चलते दबंगों ने उनसे मारपीट की, जिसमें पीड़ित के बच्चों को भी चोट आई है। वहीं मारपीट के बाद बदमाशों ने उन्हें शिकायत करने पर जान से मारने की धमकी दी। वहीं इसको लेकर अब पीड़ित परिवार मामले में न्याय की गुहार लगा रहा है। तो बलरामपुर का पूरा मामला है, जहां पर एक बार फिर से दबंगों की दबंगई सामने आई है। आपको बता दें घर में घुसकर पीड़ित परिवार से मारपीट की गई। दरअसल आपको बता दें ये शख्स जो तस्वीरों में अभी आप देख रहे हैं अपने घर का पालन पोषण करता है और ऐसे में अपने घर का ठेला चलाकर पालन पोषण करता है, लेकिन कुछ दबंग जो है इसके घर पर कब्जा करना चाहते हैं।
समस्या हमारी यह है भैया कि हम लोग बहुत असहाय हैं, ठेला चलाकर अपना परिवार पाल रहे थे, जिसमें लोग हमें जीने नहीं देना चाहते हैं, ज़बरदस्ती मारते हैं, पीटते हैं, गाली देते हैं।
कौन?
रात को इतना मारा है कि ये देख लीजिए, हड्डी बाहर है, ये चेहरा पूरा सूजा है। जयप्रकाश हैं, उमेश हैं, बालकृष्ण हैं।
अब खबर गोंडा से है, जहां सूबे की सरकार लगातार नारी सशक्तिकरण पर तरह तरह की योजनाएं चलाती हैं। कहीं पर एंटी रोमियो तो कहीं पर वन जीरो नाइन जीरो जैसी व्यवस्था की जा रही है ताकि महिलाओं पर अत्याचार ना हो, लेकिन कहीं ना कहीं महिलाओं के साथ हुई वारदात सामने आ ही जाती है। ताज़ा मामला गोंडा जिले के थाना खोडारे का है, जहां दो नाबालिग बच्चों ने एक छह साल की बच्ची के साथ सामूहिक दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया है। वहीं मामले की जानकारी मिलते ही पीड़ित परिवार ने पुलिस में इसकी शिकायत की, जिसके बाद पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
तो गोंडा का ये पूरा मामला है जहां पर छह साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया गया। आपको बता दें नाबालिग बच्चों ने ही इस घटना को अंजाम दिया है, जिसके बाद अब पुलिस को इसकी शिकायत की गई। पुलिस अब मामले की छानबीन कर रही है।
तेरह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को थाना खुरारे क्षेत्र के अंतर्गत एक नाबालिग बालिका के साथ गांव के ही दो बाल अपचारी द्वारा दुष्कर्म किए जाने की घटना प्रकाश में आई है, जिसके संबंध में पीड़िता की माता की ओर से दी गई तहरीर पर थाना खुरारे पर तत्काल सुसंगत धाराओं पर अभियोग पंजीकृत किया गया था। पीड़िता को चिकित्सीय परीक्षण हेतु भेजा गया है। अन्य वैधानिक कार्रवाई भी की जा रही है। मौके पर शांति व्यवस्था कायम है।
पुलिस अधीक्षक रेलवे अनुभाग की ओर से चलाए जा रहे चेकिंग अभियान के अंतर्गत सहारनपुर रेलवे पुलिस उपाधीक्षक की निगरानी में थाना प्रभारी की गठित टीम ने रेलवे स्टेशन पर चेकिंग अभियान चलाया। वहीं इस दौरान एक चोरों के एक गैंग को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। वहीं आरोपियों से चाकू समेत कई हथियार भी बरामद किए हैं। तो सहारनपुर का ये पूरा मामला है जहां पर रेलवे पुलिस के हाथ ये बड़ी सफलता लगी है। दरअसल आपको बता दें रेलवे पुलिस की तरफ से चेकिंग अभियान चलाया गया था और ऐसे में चेकिंग के दौरान चोर के गैंग को पुलिस ने पकड़ लिया है। साथ ही इनके कब्जे से कुछ हथियार भी बरामद किए हैं, जो तस्वीरें के जरिए देख सकते हैं आप। ऐसे में लगातार आपको बता दें अपराधियों की धरपकड़ के लिए पुलिस जो है लगातार अभियान चला रही है। इसी कड़ी में रेलवे पुलिस ने भी ये चेकिंग अभियान चलाया था, जिसके तहत ये चोर गैंग को गिरफ्तार कर लिया है और उनके कब्जे से हथियार भी बरामद किए हैं।
यहाँ पे जी आर पी सहारनपुर में पिछले कुछ दिनों से कुछ अपराध बढ़ गए थे। लास्ट टाइम भी मेरे द्वारा जब यहाँ पे क्राइम मीटिंग की गई थी तब एक पैटर्न पाया गया था। ऐसा लग रहा था कि सुबह के समय आउटर में कोई एक पर्टिकुलर गैंग वर्क कर रहा है, उनका काम करने का तरीका भी सेम था। तो मेरे द्वारा ये टारगेट यहाँ के थाना प्रभारी को दिया गया था और सी ओ सहारनपुर को स्पेशली मैंने कहा था कि इसको लीड करें। उनको दो लोग मैंने सर्वेलेंस में भी लगवा के दिए थे। तो पिछले कुछ लगभग एक महीने से जब मैं लास्ट मीटिंग यहाँ पर करी थी तब से हम कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग करके इसके ऊपर वर्क कर रहे थे और इसको वर्क करते हुए सक्सेसफुली हमने अपने चार घटनाओं का अनावरण किया है और इसमें एक गैंग पकड़ा गया है जिसका लीडर जॉनी है। ये सहारनपुर का रहने वाला है और इसके ऊपर कुल मिला के अब सोलह मुकदमे पंजीकृत हैं और इसके साथ इसके तीन साथी हैं। एक का नाम भी जॉनी है, एक और का नाम उपकार है और चौथे का नाम मोनू है। ये सभी सहारनपुर के निवासी हैं और इनमें से कुछ का आपराधिक इतिहास हरियाणा में भी प्राप्त हुआ है। जब इनसे पूछताछ की गई तो इनके ऊपर हमारे जो चार मुकदमे हैं जो कि इंटर रिलेटेड लग रहे थे हमको।
अखिल भारतीय स्वतंत्रता सेनानी उत्तराधिकारी संगठन की ओर से फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत का पुतला फूका गया। आपको बता दें कि जिला अध्यक्ष हरीश पवार के नेतृत्व में कलेक्ट्रेट तिराहे पर यह पुतला दहन किया गया। इस दौरान संगठन कार्यकर्ताओं ने कहा कि देश की आजादी में शहीद होने वाले और स्वतंत्रता सेनानियों का कंगना रनौत ने अपमान किया है, जिससे स्वतंत्रता सेनानियों के परिवारजनों की भावनाएं आहत हुई हैं और कंगना रनौत से पद्मश्री अवार्ड वापस ले लेना चाहिए, साथ ही उस पर मुकदमा भी दर्ज होना चाहिए। तो ऐसे में आपको बता दें, दरअसल अभी बीते दिनों पहले एक इंटरव्यू के दौरान कंगना रनौत ने साफ तौर पर कहा था कि उन्नीस सौ सैंतालीस में नहीं, हमें दो हज़ार चौदह के बाद से आज़ादी मिली है, उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें भीख मिली थी। और इसी उनके इस बयान को लेकर देश भर में विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। तमाम संगठन जो हैं वो विरोध करते नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में सहारनपुर में भी ये विरोध उनके खिलाफ किया गया, उनका पुतला फूका गया, जो तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं। साथ ही जो मांग की जा रही है, पूरे देश की जनता जो है वो एक ही मांग कर रही है कि कंगना रनौत से पद्मश्री पुरस्कार वापस ले लिया जाए, क्योंकि उन्होंने देश के स्वतंत्रता सेनानियों का अपमान किया है।
फिल्म अभिनेत्री कंगना द्वारा ग्यारह तारीख में एक इंटरव्यू दिया गया, जिसमें उन्होंने कहा कि शहीद भगत सिंह, महात्मा गांधी, ये सब लोग जो जिन्होंने हमें आज़ादी दिलाई, ये असली आज़ादी नहीं थी, ये आज़ादी हमें भीख में मिली है और असली आज़ादी हमें दो हज़ार चौदह में मिली है। भले ही हम मांग करते हैं कि ऐसी जो नशेड़ी कलाकार हैं और हमारे शहीदों के बारे में, स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में इस तरह के आए दिन रोज़ जो बयान देते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई हो तथा कंगना से पद्मश्री अवार्ड वापस लिया जाए और उसके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किया जाए।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.